नमस्कार, मैं हूं विजया और आप देख रहे हैं FilmiBeat. अगर हम आपसे कहें कि Aishwarya Rai Bachchan का जादू फीका होता जा रहा है, अगर हम आपसे कहें कि Aishwarya Rai Bachchan लगातार फ्लॉप होती जा रही हैं, तो क्या कहेंगे आप? यकीन कर पाना मुश्किल है, लेकिन शायद अब यही सच है कि ऐश्वर्या राय का जादू फीका हो चला है। ऐश्वर्या राय को पसंद करने वाले शायद कम होते जा रहे हैं और इसका लेटेस्ट एग्जाम्पल है उनकी फिल्मों का फ्लॉप होना। आइए आपको बताते हैं कि किस तरह से Aishwarya Rai Bachchan का जादू फीका होता जा रहा है। Aishwarya Rai Bachchan, अनिल कपूर, राजकुमार राव की हालिया release film Fanney Khan box office पर बुरी तरह से फ्लॉप हो गई है। फिल्म ने एक हफ्ते में मुश्किल से 10 करोड़ का ही आंकड़ा पार किया है। आपको बता दें कि फिल्म 35 करोड़ के बजट पर बनी थी, लेकिन हिट तो होना दूर, फिल्म बजट तक भी नहीं पहुंच पाई है। फिल्म Fanney Khan की बात करें तो कहानी से लेकर अभिनय सब कुछ बहुत ही नॉर्मल सा था। ऐश्वर्या के फैंस फिल्म से बेहद निराश हुए। इसका असर कमाई पर भी दिखा। खास बात यह कि ऐश्वर्या ने कमबैक के बाद सिर्फ एक हिट फिल्म दी है, Ye Dil Hai Mushkil. करण जौहर की इस फिल्म में उन्होंने सपोर्टिंग किरदार निभाया था, जबकि लीड रोल में थे रणबीर और अनुष्का। ऐश ने 2015 में Jazbaa के साथ कमबैक किया था। फिल्म को मिली जुली प्रतिक्रिया मिली थी, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप ही रही थी। Sarbjit के लिए ऐश्वर्या राय को भले ही इंडस्ट्री में तारीफें मिली हो, लेकिन दर्शकों ने इस फिल्म को भी नापसंद कर दिया था, लिहाजा फिल्म फ्लॉप रही थी। वहीं अब लेटेस्ट एग्जाम्पल है Fanney Khan, जो फ्लॉप की लिस्ट में शामिल हो चुकी है ऐश्वर्या राय के। Aishwarya Rai Bachchan ने 21 साल के करियर में लगभग 31 फिल्में की हैं। आपको बता दें कि शादी के बाद ऐश्वर्या ने कुछ सालों का ब्रेक लिया था। उनकी हिट फिल्मों की बात करें तो ऐश्वर्या ने अपने करियर में अब तक 6 हिट फिल्में दी हैं, जबकि एक ब्लॉकबस्टर रही है। तो इस तरह से उनकी 31 फिल्मों में लगभग 7 फिल्में सफल रही हैं। ऐश्वर्या की करीब 17 फिल्में फ्लॉप रही हैं और 2 फिल्में औधे मुंह गिरी हैं। हालिया रिलीज Fanney Khan भी फ्लॉप फिल्मों की लिस्ट में शुमार हो चुकी है। ऐश्वर्या के करियर की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी करण जौहर की Ye Dil Hai Mushkil, जिसमें ऐश ने एक सपोर्टिंग किरदार निभाया था। इसमें ऐश्वर्या का लुक काफ़ी पसंद किया गया था। तो अब देखना दिलचस्प होगा कि ऐश्वर्या अपनी आने वाली फिल्मों में क्या कमाल दिखा पाती हैं। फिलहाल का स्टेटस तो यही लग रहा है कि शायद ऐश्वर्या का जादू वाकई फीका हो चला है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही।